अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं Ahmed Zohaib hassan और आज हम digestive system के टॉपिक पर बात करने वाले हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और कमेंट कर दें और शेयर कर दें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इसका फ़ायदा हो। तो आइए अपना टॉपिक शुरू करते हैं। तो डाइजेशन, तो इसमें फेजेस इंक्लूड हैं डाइजेशन के अमल में। इंजेशन नंबर टू पे है, मूवमेंट नंबर थ्री पे है मैकेनिकल और केमिकल डाइजेशन, फोर्थ पे है अब्जॉर्प्शन और फाइव नंबर फाइव पे है एलिमिनेशन। तो सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि डाइजेशन होती क्या है। डाइजेशन एक ऐसा अमल है जिसमें हम फूड को ब्रेक डाउन करते हैं, जिसमें into a form your your body can use. हाँ, ऐसे एक ऐसा अमल है जिसमें हम बॉडी को तोड़ कर फूड खुराक जो खाना होता है उसको तोड़ तोड़ा जाता है, उसको हम बॉडी के मुताबिक हम यूज़ करते हैं। उसमें कई पांच फेजेस आ जाते हैं। नंबर वन पे इंजेशन, टू पे मूवमेंट, थ्री पे मैकेनिकल केमिकल, फोर्थ पे अब्जॉर्प्शन और आखिर में एलिमिनेशन आ जाता है। तो इसकी टाइप्स हैं डाइजेशन की। तो पहली है मैकेनिकली जो फिज़िकल होता है, और इसमें जा वगैरह, टेयर और ग्राइंड और मैश और मिक्स वगैरह, ये इसमें मैकेनिकल की एग्ज़ाम टाइप है, फिज़िकली जो होता है डाइजेशन। और दूसरा है केमिकल, केमिकली इसमें क्या होता है कि एंजाइम्स जो रिएक्शन करते हैं डाइजेशन के अमल को इम्प्रूव करने में। <clears throat> इसमें कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन्स, लिपिड्स वगैरह आ जाते हैं। <clears throat> इसमें digestive system ऑर्गेनाइजेशन आ जाता है। इसमें इसमें गैस्ट्रो इंटेस्टिनल ट्रैक जिसे हम जीआई भी कहते हैं, इंटेस्टिनल ट्रैक होता है ये। इसमें tube with in tube connect होती है और ये पाथ होता है और डिफरेंट ऑर्गन के साथ लिंक होता है ये डायरेक्टली। और ये इसकी स्ट्रक्चर स्ट्रक्चर की अगर हम बात करें तो माउथ, फेरिंग्स वगैरह, एसोफेगस और एसोफिकस और stomach, small intestine, large intestine, rectum वगैरह इसमें शामिल है स्ट्रक्चर में। तो माउथ, तो इसमें क्या हो जाता है कि टीथ मैकेनिकली ब्रेक डाउन करते हैं फूड को स्मॉल पीसेस में, और ये tongue mix food with saliva, saliva food mix किया जाता है। सलाइवा में क्या होता है कि एमाइलेज वे जो कि स्टार्च को ब्रेक डाउन करने में हेल्प करता है। नेक्स्ट वी हैव एपिग्लोटिक्स। ये फ्लैप लाइक स्ट्रक्चर होता है जो कि थोरेक्स के बैक साइड पर ही होता है और ये ट्रेकिया को प्रिवेंट करता है, फूड को प्रोटेक्ट करता है फ्रॉम ट्रेकिया। ये आप पिक्चर में देख सकते हैं। एजोफिकस, तो एजोफिकस ये टेन सेंटीमीटर है, पता मीटर लॉन्ग होती है। ये फंक्शनल फंक्शन इसका जो है ये म्यूकस को सिक्रेट करना होता है। और नंबर टू पे है ये जो है खुराक को जो है थोरेक्स थ्रोट से स्टोमक तक ले जाती है बाय यूजिंग मसल मूवमेंट के ज़रिए, जिसे हम पेरिस्टालसिस मूवमेंट भी कहते हैं। इस मूवमेंट के ज़रिए ये खुराक को गले से स्टोमक की तरफ ले जाती है। अगर एसिड जो है स्टोमक गेन करता है तो इसे हार्ट बर्न भी कहते हैं। Next we have stomach. Stomach ये जे शेप्ड मस्कुलर बैग है, इसमें खुराक को हम खाते हैं और ये ब्रेक डाउन होके छोटे छोटे पीसेस में हो जाती है। तो इसमें फूड जो है मिक्स्ड होके डाइजेस्टिव जूस के साथ मिक्स होती है। ये कि मुख्तलिफ एंजाइम जो होते हैं वो प्रोटीन को प्रोटीन और लिपिड को ये ब्रेक डाउन करते हैं। इसमें एसिड जो है स्टोमक में जो होता है वो बैक्टीरिया को किल करता है। और इसमें जो होती है स्टोमक में जो खुराक पाई जाती है उससे जो है काइम कहते हैं। Next we have small intestine.
स्मॉल इंटेस्टाइन सेवन मीटर जो है ये रफली लॉन्ग होती है और इसमें इंटेस्टाइनल वाल जो होती है वो फिंगर लाइक प्रोजेक्शन जिसे हम विलाई भी कहते हैं, और ये विलाई सरफेस एरिया इंक्रीज़ करती है स्मॉल इंटेस्टाइन का। विलाई जो है वो मैक्रो विलाई के साथ कवर होती है और ये जो है सरफेस एरिया जो अब्जॉर्प्शन का होता है उसे इंक्रीज़ करती है। फर्दर ये आप देख सकते हैं, इसमें ये देखें, ये मैक्रो विलाई, ये जो है विलाई के साथ ये कवर होते हैं, विलाई ये मैक्रो विलाई के साथ कवर होता है और ये सरफेस एरिया जो है अब्जॉर्प्शन का वो इंक्रीज़ करते हैं। तो <clears throat> next we have small intestine. Small intestine जो है इसमें क्या होता है कि फूड पास होती है न्यूट्रिएंट्स से लेकर ये ब्लड स्ट्रीम ब्लड स्ट्रीम से ये स्मॉल इंटेस्टाइन की वाल होती है उसमें, उसके ज़रिए ये पास आउट होती है। इसमें अब्जॉर्प्शन, इसमें 80 परसेंट इंजेस्टेड वाटर होता है और विटामिन्स, मिनरल्स वगैरह और कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन और लिपिड वगैरह भी और शामिल हैं। इसमें ये डाइजेस्टिव एंजाइम जो है ये सिक्रेट्स करता है। ये आप डायग्राम देख सकते हैं। Next we have large intestine. Large intestine जो है ये पाँच फीट की ये लॉन्ग जो है एक इंटेस्टाइन होती है। इसमें क्या होता है कि जो स्मॉल इंटेस्टाइन को ये जो है अब्जॉर्ब नहीं करते। इसमें रेक्टम रेक्टम जो है ये शॉर्ट टर्म स्टोरेज है जो कि फीसेस को एक्सपेल करने से पहले ये होल्ड करके रखती है। Next we have large intestine. Large intestine के जो है फंक्शंस हम देखते हैं तो बैक्टीरियल डाइजेशन इसका फंक्शन है और फर्मेंट जो कार्बोहाइड्रेट्स वो इसमें जो एंजाइम वगैरह है वो इसमें हेल्प आउट करते हैं। Next we have protein breakdown. इसमें अब्जॉर्प्शन जो है वाटर की ज़्यादा होती है और कंसनट्रेट जो है वेस्ट होता है।
<coughs> ये आप डायग्राम देख सकते हैं कि रेक्टम है और लार्ज इंटेस्टाइन है, स्मॉल इंटेस्टाइन है। और नेक्स्ट we have accessory organ. ये जो है <coughs> फूड, ये जो है फूड का हिस्सा नहीं होते, ये जो है इम्पोर्टेंट जो रोल है वो प्ले करते हैं। लेकिन इसमें जो है एसेसरी आर्गन में लीवर आ जाता है, गाल ब्लैडर आ जाता है और पेनक्रियाज वगैरह ये शामिल हैं, ये आ जाते हैं। Next we have liver. Next इसकी लीवर की अगर हम बात करें तो ये डाइजेशन में डायरेक्टली जो है इफ़ेक्ट करता है बाय प्रोड्यूसिंग बाइल। बाइल को प्रोड्यूस करके ये जो है डाइजेशन के अमल को ये डायरेक्टली इफ़ेक्ट करता है। बाइल ये हेल्प आउट करती है फैट को डाइजेशन डाइजेस्ट करने में। तो और ये जो है टॉक्सिन मटेरियल जो होते हैं उसको फ़िल्टर आउट करने में और जो वेस्ट होता है इसमें वेस्ट में ड्रग और अल्कोहल को जो है ये डाइजेस्ट करने में हेल्प आउट करती हैं। नेक्स्ट we have gall bladder. ये गाल ब्लैडर की अगर हम बात करें तो ये बाइल को स्टोर करने में जो कि लीवर से आता है और ये रिलीज़ करता है स्मॉल इंटेस्टाइन में। उसके बाद ये फैट फैटी डाइट्स वगैरह को ये की वजह बनता है गाल स्टोन की शक्ल में। Next we have pancreas. Pancreas ये डाइजेस्टिव एंजाइम प्रोड्यूस करता है फैट को डाइजेस्ट करने में। इसमें कार्बोहाइड्रेट्स और प्रोटीन वगैरह शामिल हैं। इसमें ब्लड शुगर को रेगुलेट करता है by producing insulin. Pancreas pancreas blood sugar को जो है ये रेगुलेट कंट्रोल करके ये इंसुलिन प्रोड्यूस करता है। Next we have fun facts. हम इसमें फैक्ट्स वगैरह भी देखते हैं कुछ अहम सवाल। इसमें कहा जाता है कि how long are you intestine at least twenty five feet in an adult. ये कहता है कि इंटेस्टाइन कितनी बड़ी होगी, तो ये एटलीस्ट ट्वेंटी फाइव फीट जो होती है ये अडल्ट नौजवानों में होती है। और जो है ये coiled up intestine are eighty nine feet long. Eighty nine feet long जो होती है ये क्वाइल्ड अप इंटेस्टाइन ये होती है।
इसमें जो है food dry up drying up and hanging out in the large intestine can at least 18 hour to two days. ये कह रहा है कि फूड को जो है ये रख सकते हैं 18 घंटे से लेकर दो दिन तक लार्ज इंटेस्टाइन में। In your life time your digestive system may be held about 15 tons. और पूरी लाइफ टाइम पूरी ज़िंदगी में ये आपका digestive system जो है पचास टन जो ये हैंडल कर सकता है वेस्ट वगैरह को। तो आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स।